नमस्कार दर्शकों, मैं Suresh Shrimali आप सभी का ग्रहों का खेल कार्यक्रम के माध्यम से शुक्र का वृश्चिक राशि यानी मंगल के घर में जाना आप सबके लिए कैसा रहेगा, इस विशेष कार्यक्रम में बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। वैदिक एस्ट्रोलॉजी में शुक्र ग्रह को विशेष रूप से शुभ फलदायक और विलासिता लग्जरी लैविश लाइफ का कारक ग्रह माना गया है। इस ग्रह का सकारात्मक प्रभाव जीवन में भोग और विलासिता का कारण बनता है। दुनिया में वो बड़ा आदमी नहीं है जिससे बहुत धन कमाया, बहुत सुख सुविधाएँ जुटाई। बड़ा वो है जिसने उन सुख सुविधाओं को भोगा है। इसलिए पैसा कमाना बड़ी चीज है, पैसे को भोगना बड़ी चीज होती है। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार शुक्र ग्रह हमारे सभी ग्रह राशियों में वृषभ और तुला राशि के स्वामी हैं और वहीं उनकी कुंडली में जिनके तुला राशि के शुक्र हो और वह अगर केंद्र में विराजमान हो तो सारे सुख मिलते हैं। लेकिन अगर शुक्र मीन राशि में हो जाए, जो कि उच्च राशि के होते हैं, मान सम्मान और श्री वृद्धि यानी लक्ष्मी प्राप्ति, क्रिएटिविटी, जितने भी लोग आपने देखे होंगे जो मल्टीमीडिया, क्रिएटिविटी, एनिमेशन, साथ में fashion designing, interior designing, jewellery designing, media line और साथ में ऐसे लोग जो कि पैशन और फैशन, ऐसे लोग जो film industry, drama, media, dance, music, acting, creativity से जुड़े हुए लोग हैं, उन सब में कहीं ना कहीं शुक्र मजबूत होगा या फिर शुक्र नीच राशि के होंगे। लेकिन नीच के भी शुक्र को बहुत सारे लोगों ने खराब माना है। मैं ये मानता हूं कि नीच का शुक्र उच्च के शुक्र से भी ज्यादा फायदेमंद देता है। इसलिए सुख सुविधाओं के कारक शुक्र का वृश्चिक राशि में जाना कई बार लोगों के प्रेम संबंध को डिस्टर्ब भी करते हैं और डिस्टर्ब प्रेम संबंध को सुधारते भी हैं। ऐसा भी देखा गया है कि इंसान को प्रोस्टेट की प्रॉब्लम, पेट और गुप्तांग से संबंधित प्रॉब्लम, यूरिन की प्रॉब्लम, स्टूल की प्रॉब्लम और आंतों से संबंधित प्रॉब्लम, सेक्सुअल रिलेशन में प्रॉब्लम होना, शुक्राणु का कमजोर होना, मैरिटल लाइफ का डिस्टर्ब होना, यह सब शुक्र के प्रभाव के अंतर्गत आता है। शुक्र अगर कमजोर हो जाए तो ये नुकसान देते हैं और वहीं शुक्र अच्छा हो तो इंसान के अंदर बहुत ज्यादा अट्रैक्शन पैदा कर देते हैं। इसलिए मैंने कई बार ऐसा भी देखा है कि बहुत सारे लोग प्ले बॉय बन जाते हैं। एक साथ चार चार पांच पांच रिलेशन चल रहे होते हैं, किसी को भी कानों कान खबर तक नहीं पड़ती है, इतना इंटेलिजेंट बना देता है। मैंने ऐसा देखा है कि शुक्र अगर इंसान की कुंडली में खराब हो तो इंसान धोखेबाज होता है, अपने पार्टनर को धोखा देता है। पत्नी लॉयल मिलती है लेकिन खुद लॉयल नहीं बनता है। ऐसा इसलिए क्योंकि शुक्र डैमेज है। इंसान अपनी पत्नी तो सीता के रूप में चाहता है लेकिन खुद राम की कोई क्वालिटी अपनाना नहीं चा-, नहीं चाहता है। तो अब आपकी राशि पर इसका क्या प्रभाव पड़ेगा? इस बार शुक्र 28 अक्टूबर 2019 को अल सुबह आठ बजकर तीस मिनट तक तो रहेंगे तुला राशि में और फिर वृश्चिक राशि मंगल के घर में प्रवेश करेंगे, जो कि सम है, ना दोस्ती है ना दुश्मन है। वहां रहेंगे 21 नवंबर 2019 तक।
दोपहर बारह बजकर इक्कीस मिनट और तेईस सेकंड तक इसी राशि में रहेंगे। 28 अक्टूबर से लेकर 30 अक्टूबर तक विशाखा नक्षत्र में रहेंगे, जो कि गुरु का नक्षत्र है। 30 अक्टूबर से लेकर 10 नवंबर तक अनुराधा नक्षत्र में रहेंगे, जो शनि का नक्षत्र है, ये बेटर टाइम होगा। 10 नवंबर से 21 नवंबर तक रहेंगे ज्येष्ठा नक्षत्र में, जो कि बुध का नक्षत्र है। आइए अब जानते हैं सिलसिलेवार तरीके से कि आपकी राशि पर इसका क्या प्रभाव पड़ेगा, और यह प्रभाव आपकी चंद्र राशि और लग्न दोनों पर आधारित है, इसे वैसे ही देखने का प्रयास करें। मेष राशि के लॉर्ड बनते हैं मंगल, उन्हीं की एक अलग राशि है वृश्चिक, जिसमें शुक्र जाएंगे और शुक्र खुद मेष राशि में सेकंड हाउस और सेवंथ हाउस के लॉर्ड होकर एट्थ हाउस में विराजित है। इस दौरान आपके अंदर एक अलग सा भोग, भोगी प्रवृत्ति आपकी पैदा हो सकती है। ऑलरेडी अगर आप सिगरेट पीते हैं, शराब पीते हैं, नशे में रहते हैं, प्यार का नशा है, कई तरह के और नशे हैं जो समाज और कानून विरोधी हैं, वो नशे आपके बढ़ सकते हैं। ऐसी चीजों से आप जुड़ेंगे, लेकिन कुछ अच्छी चीजें खरीदने का मौका मिलेगा जिससे आपकी सुख सुविधाएं बढ़ सकती है, इससे खर्चा और बढ़ेगा। इस अवधि में आप विशेष रूप से लोहे से बनी हुई चीजें, इंटीरियर डेकोरेशन से जुड़ी हुई चीजें, रंग रोगन, नई गाड़ी खरीदना, कुछ पैशन और फैशन से संबंधित काम करना, यह सब कुछ देखा जा सकता है। और इस दौरान अनजान व्यक्ति से कोई धन की हानि भी हो सकती है। साथ में आपको पेट और गुप्तांग से संबंधित या मूत्र रोग आपको दे सकता है। जीवन में मिलने वाले इस अप्रत्याशित तकलीफ को आपको ध्यान में रखना चाहिए और इसमें कई चीजें सुख की इजाफा भी होगी और दुख की घट भी सकती है, अगर आप सही ढंग से योग प्राणायाम एक्सरसाइज करते हैं। कार्यस्थल पर आपके काम की प्रशंसा होगी और आप अपनी एक खास पहचान बनाने में कुछ हद तक कामयाब होंगे। और यदि आप बिजनेस के क्षेत्र में अपनी किस्मत को आजमाना चाहते हैं तो आपके लिए यह टाइम बहुत फेवरेबल है, लेकिन जरा संभल के, जरा सी गलती हमारे लिए कोई नुकसान का कारण भी बन सकती है। इसलिए मैं चाहता हूं कि आप ध्यान ज्यादा दीजिए और रिलैक्स रहिए और आगे बढ़िए। अगर आप शादीशुदा हैं तो प्रेम और रोमांस बढ़ेगा, शादीशुदा नहीं है तो किसी पार्टनर के साथ रिश्ते आपके मजबूत हो सकते हैं और स्पिरिचुअलिटी में आपका मन ज्यादा लगेगा। बात करते हैं वृषभ राशि की। यहां पर शुक्र आपकी राशि और सिक्स हाउस के लॉर्ड होकर सेवंथ हाउस में विराजित हैं। अगर आप शादीशुदा ऑलरेडी हैं तो जीवन साथी के साथ वाद विवाद से निकलकर किसी अच्छी स्थिति पहुंचा जा सकता है। लेकिन कई बार देखा गया कि मंगल की राशि में <clears throat> शुक्र का बैठना कई बार एक वाद विवाद को भी पैदा करता है और शक पैदा करता है, किसी प्रकार की ऐसी स्थिति को पैदा करता है जो वैचारिक मतभेद देता है। लेकिन पूर्ण विश्वास और प्रेम अगर रहे, रोमांच और रोमांस रहे तो तकलीफें कम हो जाती है। हालांकि वैवाहिक जीवन में आने वाली बाधाओं को आप आपसी विचार विमर्श के बाद में सुलझाने में काफी हद तक कामयाब रहेंगे, लेकिन एक मजबूत रिश्ते के लिए संभवतः मतभेद की स्थिति से बचने का ही प्रयास आपको करना चाहिए। इस टाइम पीरियड में वासना आपकी चरम सीमा पर रहेगी, ग्रीडीनेस आपके अंदर पैदा होगी, आलस्य के साथ साथ लालच, जगह पर बैठकर काम कर पाना, यह सब कुछ आपका रहेगा। मतलब ज्यादा भागदौड़ भरी जिंदगी नहीं रहेगी। आपकी रुचि बहुत रहेगी दूसरे कामों में, लेकिन आप कुछ ऐसा काम कर बैठेंगे जो आपकी इज्जत को भी खराब कर सकता है। पुरुष को महिला और महिला को पुरुष से बात करते समय बहुत शालीनता का परिचय देना पड़ेगा और उसके परिणाम आपको पता होना चाहिए। स्वास्थ्य के लिहाज से देखा जाए तो यह टाइम पीरियड आपके लिए अच्छा रहेगा, लेकिन बहुत अच्छा नहीं कहा जा सकता है। जो प्रेग्नेंट वुमेन है उनके ऑपरेशन होना और जिनको ऑलरेडी पेट और गुप्तांग से संबंधित रोग है उनका कोई ऑपरेशन हो सकता है, तो आप ख्याल रखें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। इसके लिए मैं सलाह दूंगा कि नियमित एक्सरसाइज, योग, प्राणायाम करना, एटलीस्ट पंद्रह बार सूर्य नमस्कार का योग करना आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा और सधा हुआ भोजन लेने से आपका स्वास्थ्य ठीक रहेगा और मन भी ठीक रहेगा। नई ऊंचाइयां आप जॉब में छू सकते हैं। वैवाहिक जीवन अगर आपका शुरू नहीं हुआ है तो प्रेम जिनसे आप करते हैं उनसे शादी के योग बंधन में बंधने के हो रहे हैं और अगर आप सिंगल हैं तो किसी साथी के मिल जाने से आप बहुत खुश हो जाएंगे। इसके चांसेस बहुत ज़्यादा है। मैं आपको शुभकामनाएं देता हूं। मिथुन राशि में एक तो फिफ्थ हाउस, दूसरा ट्वेल्थ हाउस के लॉर्ड होकर सिक्स हाउस में विराजित रहेंगे शुक्र। आपको सबसे पहला तो यूरिन, गैस, एसिडिटी, कब्ज और जलन, इन सब परेशानियों से दो चार होना पड़ सकता है। इसलिए आपको कोशिश करनी चाहिए कि अपने हेल्थ पर ज्यादा ध्यान दिया जाए। यदि इस दौरान आपने सेहत का पूरा चेकअप करवा लिया तो बहुत अच्छा है, उसके अनुसार डाइट लीजिए। नहीं करवाए तो आपको कोई मुसीबत ना आए ऐसा मैं सोचता हूं, लेकिन अगर आ जाए तो आप इसके लिए पहले से प्रिपरेशन करके रखिए। बहरहाल भविष्य में क्या होगा ये ईश्वर को पता है। ज्योतिष में काफी हद तक हम कयास लगा सकते हैं, लेकिन अगर पहले से ही हम ऐसे कोई काम करते हैं जिससे हमें भविष्य खराब होने की एक सुगबुगाहट नजर आती है तो उससे बचना चाहिए। जैसे यह आलस्य आपको देगा, आलस्य से आपके काम रुक जाएंगे। आप गलत कोई संबंध बनाते हैं, किसी को धोखा दे रहे हैं तो बाद में आप फंस सकते हैं। इसलिए ऐसी चीजों से बचना ही बेहतर होगा। आपके लिए एक खुशखबरी जरूर है कि यहां पर विदेश जाना, दूसरे देश शहरों में यात्रा करना या फिर कोई ऐसा काम जो आपके ट्रैवलिंग से संबंधित हो तो वहां पर लाभ मिल सकता है। अब कुछ लोग ऐसे कूतर करने वाले हमारे दर्शक हैं, वो ये कहेंगे मैं तो विदेश गए नहीं, आपने मुझे कहा था। जिस व्यक्ति का विदेश से कोई लेना देना है वो ही विदेश जाएगा। अब हर मिथुन राशि वाला व्यक्ति तो बारहवां हो सकता है, वो विदेश तो जाने से रहे, पर जिनका उसे संबंध है उनको लाभ मिलेगा। विशेष रूप से किसी भी प्रकार के वाद विवाद से बचना चाहिए, इससे लीगल कॉम्प्लिकेशन हो सकती है, खर्चे बहुत बढ़ेंगे, आप पैसा नहीं जोड़ पाएंगे। ऑफिस की राजनीति, लीगल कॉम्प्लिकेशन, यह सब कुछ आपको हानि पहुंचाएंगे, इसलिए इस पर आपको ध्यान ज्यादा देना चाहिए। सामाजिक मान मर्यादा बढ़ाने के लिए आपको सोशल वर्क करना चाहिए और ऐसे लोगों से मिलना चाहिए जो कि आपको मान सम्मान दे और आप उनकी मदद कर सकें ताकि आप खुश रह सकें। आगे बढ़ते हैं और इस दौरान आपको एक चीज का ख्याल रखना है कि नौकरी बदलना या कुछ परिवर्तन के योग जरूर है जिसको अपना सकते हैं। कर्क राशि वाले लोगों के लिए शुक्र फोर्थ हाउस और इलेवंथ हाउस के लॉर्ड होकर फिफ्थ हाउस में विराजित रहेंगे।
Fifth house love life, entertainment, पढ़ाई, संतान, इन सब का है। अगर इस दौरान आप किसी से रिलेशनशिप में हैं तो वहाँ शादी होने की बात पक्की हो सकती है। आप अकेले हैं तो किसी रिलेशनशिप से आप जुड़ सकते हैं, आपको कोई अच्छा दोस्त, अच्छे साथी मिल सकते हैं। अगर आप पढ़ाई कर रहे हैं, वो भी टेक्नोलॉजी की पढ़ाई है, मेडिकल की पढ़ाई है, तो समझ लीजिए कि शुक्र आपको प्यार, इश्क और मोहब्बत में डालकर आपकी पढ़ाई को डिस्टर्ब कर सकते हैं। लेकिन बच्चों से आपको खुशी मिलेगी, बच्चों के साथ आप बच्चे बनकर बहुत आनंदमय जीवन गुजार पाएंगे। काफी समय से अगर आप किसी शुभ या मांगलिक कार्य की तलाश में थे, वो अब पूरा होने वाले हैं। कुछ स्पेशल सुख सुविधाओं को बढ़ाने के लिए अगर आप कोई खर्चा करने वो चाहते थे तो वह अब बढ़ने वाला है। जहां तक प्रेम जीवन की है, प्रेम से जीने की कोई बात है तो आपके लिए यह अवधि जिंदगी में बहुत बाहर लेकर आने वाली है। इस दौरान आप अपने love partner, life partner, business partner से पसंदीदा काम निकलवाने में काफी हद तक सहायक होंगे। दूसरी तरह वैवाहिक जीवन में बदलाव आएंगे और फैशन और पैशन के साथ साथ रोमांच और रोमांस चरम पर रहेगा। आपका वजन कम होना या कम करने की तरफ देना, ध्यान देना, अट्रैक्शन, ये सब चीज़ आपकी बढ़ने वाली है। तो जीवन साथी के साथ आनंद उठाइए और लाभ लीजिए। हाँ, ये ज़रूर है कि आपका एंटी एजिंग ये शुक्र काम कर सकता है, यानी आपकी पर्सनैलिटी कुछ ऐसी हो सकती है कि लोग आपकी उम्र को देखकर कहेंगे कि आप इतने बड़े लगते ही नहीं हैं या लगती नहीं हैं। आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं सिंह राशि की। थर्ड हाउस और टेंथ, टेंथ हाउस के लॉर्ड होकर फोर्थ हाउस में विराजित रहेंगे। इस दौरान एक बात तो तय है कि आपके घर में जो या जहां पर भी आप रहते हैं, सुख सुविधाएं जो है उसका पूरा आनंद लेंगे। जो सुख सुविधाएं नहीं है, चाहते थे उसे प्राप्त करने के लिए आप प्रयास करेंगे और वो चीजें आपको मिल सकती हैं। बैठे बैठाए यात्राएं होना, बैठे बैठाए एंजॉय करना, किसी अच्छी लाइफ जीने की जो आपकी ख्वाहिश थी वो पूरी हो सकती है। लेकिन दूसरी तरफ परिवार पर ध्यान न देना, अपनी लव पार्टनर पर ध्यान न देना, पत्नी या पति पर ध्यान न देना आपके लिए मुसीबत खड़ी कर सकता है। इसलिए ध्यान दीजिए कि आप इस दौरान एंजॉय करें। आपके लिए यही बेहतर रहेगा कि आप एक बैलेंस्ड लाइफ जीने की कोशिश करें। हाँ, ये ज़रूर है कि आपका ध्यान फैशन और पैशन पर इतना रहेगा कि आप गाड़ी चलाते समय रैश ड्राइविंग, चोट लगना, आप शरीर पर ध्यान न देना, इसलिए पेट, गुप्तांग से संबंधित रोग होना, आपको यूरिन से संबंधित प्रॉब्लम हो जाना, गैस एसिडिटी, कब्ज, जलन हो जाना। इस दौरान आपको अपनी भौतिक सुख सुविधाओं का आनंद उठाना चाहिए, लेकिन साथ में जिम, योग, प्राणायाम, ये सब कुछ भी ध्यान देना चाहिए। कार्य क्षेत्र की बात करें तो वर्क प्लेस पर एनवायरमेंट में एकाग्रता आपकी कम रहेगी, कॉन्सेंट्रेशन बढ़ेगा नहीं बल्कि घटेगा और इरिटेशन बढ़ सकता है, जिसके परिणाम स्वरूप आपको जो अच्छा चीज, अच्छी चीज मिलने वाली थी वो आपकी खुद की वजह से डिस्टर्ब हो सकती है। काम में सजगता लाकर कार्यस्थल पर अपनी छवि को सुधारना चाहिए। दूसरी तरफ यदि आप जॉब में कोई परिवर्तन करना चाहते हैं, बिजनेस में परिवर्तन करना चाहते हैं, कुछ नयापन लाना चाहते हैं, तो यह आपके लिए 100% लाभदायक समय है।
यदि आप किसी ऑलरेडी बिजनेस से जुड़े हैं, उसमें किसी नए पार्टनर लाना, पुराने को निकालना, ऐसा कुछ करना चाहते हैं, कुछ इजाफा करना चाहते हैं, तो मेरी तरफ से आपको ग्रीन ग्रीन सिग्नल है। कन्या राशि की बात करें तो शुक्र सेकंड हाउस और नाइन्थ हाउस के लॉर्ड होकर थर्ड हाउस में विराजित रहेंगे। इस दौरान जहां एक तरफ आपको बहुत सारे डिफरेंट सोर्सेज से लाभ प्राप्त होगा, वहीं दूसरी तरफ समाज में आपके मान और सम्मान में वृद्धि के चांसेस ज्यादा हैं। जो फाइनेंशियल कंडीशन है उसको और इंप्रूव करने के लिए जो भी आप कदम उठाएंगे उसमें काफी हद तक आप सक्सेसफुल हो जाएंगे। सोशल स्टेटस की अगर हम बात करें तो आपको अपने नाम के बढ़ने की वजह से आपको बहुत खुशी मिलेगी, लेकिन अहंकार नहीं आना चाहिए। ज्यादा से ज्यादा कोशिश करें कि अपने कॉन्टैक्ट बढ़ाए जाएं और कॉन्टैक्ट से कोई कॉन्ट्रैक्ट लिया जाए, कुछ अच्छे लाभ कमाए जा सकें। मैं ये बिल्कुल भी नहीं कहूंगा कि आपको दोस्ती, यारी, रिश्तेदारी इसलिए रखनी चाहिए ताकि आपको फायदा मिल सके, ये बिल्कुल भी नहीं है। इस दौरान आपकी जो स्पिरिचुअल पावर और भौतिक क्षमता है वह बढ़ने से कामयाबी की उड़ान आप भर पाएंगे। इस दौरान आपको अपने दुश्मनों पर ध्यान देना चाहिए, उन पर हावी होने के बजाय दुश्मनी खत्म करने की तरफ जरूर सोचिए। सूझबूझ से काम लोगे तो कामयाब जरूर होगे। बच्चों का सोशल मीडिया, इंटरनेट और ऐसे कुछ कामों में लिप्त होने की वजह से पढ़ाई डिस्टर्ब हो सकती है। साथ में आपके वर्क एनवायरनमेंट में कुछ अट्रैक्शन आपका बढ़ सकता है, जिस वजह से आपको अपने काम में बाधा आ सकती है, ध्यान रखिएगा। कठिनाइयों से निकलना आपके लिए सबसे बड़ी सबसे बड़ा टास्क होना चाहिए। तुला राशि में शुक्र आपकी राशि और एट्थ हाउस के लॉर्ड होकर सेकंड हाउस में विराजित है। आप ये समझ लीजिए कि फाइनेंस कहीं से भी आए, आएगा जरूर और आकर आपके काम निकल जाएंगे, चाहे वो काम आपके बिजनेस के हो, जॉब के हो, रोजमर्रा की जिंदगी के हो, या फिर आप अपने स्वास्थ्य पर खर्च करना चाहते हैं, कोई भूमि भवन लेना चाहते हैं, कोई इन्वेस्टमेंट है, कोई किश्त देनी है किसी चीज़ की, ईएमआई जिसको हम बोलते हैं, तो यह सब कुछ आपका पूरा हो जाएगा। धन अर्जित करने या धन प्राप्त करने के लिए प्यार, मोहब्बत, इश्क का ही लाभ लीजिए, साथ लीजिए। इश्क का मतलब ये नहीं कि जिससे पैसा मांगते हैं वहां से आपको प्रेम और रोमांस कोई करना है। आप लड़ाई झगड़ा, वैचारिक मतभेद, गाली गलौच, ये सब कुछ मत करिएगा। इस दौरान आपको पैतृक संपत्ति जो इनहेरिटेंस है उस प्रॉब्लम के सॉल्व हो जाने या उसकी तरफ आगे बढ़ने के चांसेस ज़्यादा है। यदि आप ऑलरेडी शादीशुदा हैं तो इस दौरान फैशन और पैशन, नए मेहमान का आने, पत्नी का गर्भवती हो जाना या फिर आप खुद पत्नी हैं तो गर्भवती हो जाने के चांसेस ज़्यादा हैं, जिसका बहुत बड़ा अच्छा लाभ आपको आने वाले टाइम मिलेगा। इसके साथ ही नवविवाहित जोड़े अपनी शादीशुदा जिंदगी में पूरा प्रेम और रोमांस रोमांच उठा पाएंगे। आपको यही चीज ध्यान रखनी चाहिए कि जीवन में ईश्वर ने आपको जिंदगी को जीने के लिए भेजा है, जिंदगी को कोई काटने के लिए नहीं भेजा है। प्रेम जीवन की बात करें तो आपको जरा संभल के रहने की जरूरत पड़ेगी, क्योंकि कोई तीसरा है जो कि आपके आपकी जिंदगी को बेहतर ढंग से नहीं चलना चाह चलने देना चाहते हैं। इस कड़ी में हो सकता है कि आप प्यार, इश्क और मोहब्बत में शादी करना चाहते हो तो वह आपके परिवार या कोई और मना कर दे। इसके लिए आपको पेशेंस रख के उन्हें मना कर आशीर्वाद लेकर ही आगे बढ़ना चाहिए।
जो लोग घर पर बैठे हैं, काम नहीं मिल रहा है, उन लोगों को काम मिलकर फाइनेंस शुरू हो जाएगा। ऑलरेडी जो लोग काम कर रहे हैं, चाहे जॉब या बिज़नेस हो, उसमें इजाफा होकर लाभ मिलेगा। तो आपके द्वारा किए गए शुभ कार्यों का श्रेय आपको ज़रूर मिलने वाला है। वृश्चिक राशि। शुक्र सेवंथ हाउस और ट्वेल्थ हाउस के लॉर्ड होकर आपकी राशि में विराजित हैं। इस दौरान आप विशेष रूप से जो डिफरेंट सोर्सेस हैं, मटीरियलिस्टिक चीज़ें जिनको हम पैसा देकर खरीद सकते हैं, उनका लाभ आप उठा पाएँगे। यदि आप किसी विशेष बिज़नेस से जुड़े हुए हैं जो इस दौरान किसी विदेशी सोर्स से आपको फ़ायदा मिल सकता है, इसके चांसेस ज़्यादा। हालाँकि यदि आपका कोई साझेदार है तो आपको खास तौर से अपनी भाषा शैली का ध्यान रखना होगा, क्योंकि आपकी गलत बदजुबानी से, अहंकार से अड़ियल रवैये से बहुत कुछ पाई हुई चीज़ खो देंगे, चाहे वो पत्नी के साथ रिश्ता हो, दोस्तों के साथ रिश्ता हो, या फिर आपकी लव पार्टनर या लाइफ पार्टनर के साथ कोई रिश्ता हो। संतुलन बनाए रखने और चेहरे पर मुस्कुराहट और ज़ुबान में अच्छे शब्द और व्यवहार को मिठास के अंतर्गत लाने से आपके जीवन में नया जोश और जुनून, लोग आपकी वाहवाही करेंगे और इस अवधि में आपको सरप्राइज़ गिफ्ट मिलेगा और बहुत सारे लाभ मिलेंगे। यदि आप परिवार से दूर हैं तो आप ये बिल्कुल मत सोचिए कि परिवार से दूर हैं, आपको कोई साथी मिल जाएगा। साथी का मतलब आप ऐसा नहीं समझें कि घर में तो आपकी पत्नी बैठी है और आप कहीं और किसी शहर में बैठे हैं और वहाँ कोई पत्नी मिलने वाली है। मैं ऐसी कोई बात नहीं कर रहा हूँ। ऐसा कोई साथी, ऐसा कोई दोस्त जिससे हमारी एकता बढ़े और हमें कोई घर की याद इतनी ना आ पाए, हमें खुशियाँ मिल जाए। निजी स्तर पर आप अट्रैक्शन आपका बढ़ने वाला, पुरुष का महिला, महिला का पुरुष से जरा संभल के, क्योंकि कोई और है जो आपकी इज़्ज़त को खराब करना चाहते हैं। ऐसे रिश्तों को संभाल के ही आपको रखना चाहिए, लेकिन ईमानदारी के साथ समाज और कानून विरोधी कोई काम ना करें। इस दौरान आपका फ़ैशन और पैशन चरम पर होगा, अट्रैक्शन बढ़ेगा और साथ में आपकी पर्सनैलिटी बहुत शानदार होने वाली है। धनु राशि की बात करें तो सिक्स हाउस और इलेवंथ हाउस के लॉर्ड होकर ट्वेल्थ हाउस में विराजित रहेंगे। एक तो जिन लोगों का कोई काम ऐसा है जो इंपोर्ट एक्सपोर्ट से संबंधित है, विदेश जॉब करना चाहते हैं, विदेश में बिज़नेस करना चाहते हैं, घूमना जा, घूमने जाना चाहते हैं, तो जो लोग ये कर रहे हैं या करना चाहते हैं और वैसा प्रयास करते हैं, तो ये समझ लीजिए कि आपका काम हो गया है, बस आप वीज़ा लगाइए, टिकट बनाइए और रवाना होइए। एक बात और है कि इस टाइम पीरियड में आप अपने पार्टनर को धोखा देने जा रहे हैं, यानी अगर आप पुरुष हैं तो पत्नी पत्नी तो लॉयल रहेगी, लेकिन आप कहीं और गुलछर्रे उड़ा सकते हैं। एक साथ दो दो गर्लफ्रेंड, चार चार गर्लफ्रेंड रखते हुए मैंने देखा है, एक साथ चार चार बॉयफ्रेंड रखते हुए लड़कियों को देखा है, ना वो बाद में घर के रहते हैं ना ही गार्ड के रहते हैं। ऐसे चांसेस शुक्र ज़्यादा करवाता है, लेकिन भविष्य के लिहाज से सोच समझकर ही कदम उठाना हितकर रहेगा। आर्थिक दृष्टिकोण से देखें तो यह अवधि आपके धन को खर्च ज़्यादा करवाएगा, यानी धन खर्च तब होगा जब पैसा आएगा, तो पैसा ज़रूर आएगा, लेकिन धन खर्च ज़रूर होगा। आपकी आर्थिक स्थिति नाजुक बन सकती है, लेकिन आपका कर्ज लेवल बढ़ सकता है। लिहाजा आर्थिक पक्ष को मज़बूत करने के लिए पैसे को बचाइए और सोच समझ के उसका इन्वेस्टमेंट करिए, खर्च करिए। वर्क प्लेस में इस दौरान आपको कुछ ट्रैवल अच्छे करने को मिल सकते हैं, कुछ नई खरीदारी करने का मौका मिल सकता है और सुख सुविधाओं को भोगने का मौका मिल सकता है। हो सकता है कि अब आप कोई ऐसा ट्रेनर अपने हायर कर लें, जो जिम ज्वाइन कर लें, योगा सेंटर को ज्वाइन कर लें, ऐसा कोई फिटनेस की जो भी हो सकती है थेरेपीज जो ज्वाइन कर लें, जिससे भविष्य में बेहतर आपको रिलेशन मिल सके। यदि आप बिजनेस की शुरुआत करने की इच्छा रखते हैं तो यह टाइम निवेश करने के लिए बेहतर है। मकर राशि वाले लोग, मकर राशि वाले लोगों की बात करें तो फिफ्थ हाउस और टेंथ हाउस के लॉर्ड होकर शुक्र इलेवंथ हाउस में विराजित है। ये पीरियड आपके लिए फाइनेंस को बेटर बनाना, डिफरेंट सोर्सेज से इनकम होना, कहीं से पैसा आ जाए आ जाएगा, लेकिन आपके पास पैसा बचेगा नहीं। परिणाम यह होगा कि खर्च आगे से आगे होते चले जाएंगे और खर्चों को भेजने वाली भारत सरकार नहीं है, आप खुद ही खर्चे इतने ज़्यादा करने वाले। अब आप किसी और कंट्री में ये प्रोग्राम देख रहे हैं तो आप अपनी कंट्री के हिसाब से सोचिए। निजी जीवन जो पर्सनल रिलेशनशिप हमारे, उस पर पति पत्नी के साथ मधुरता, शक खत्म होगा और प्रेम और रोमांच और रोमांस बढ़ेगा। वहीं अगर आप शादीशुदा नहीं हैं तो ये समझ लीजिए कि अब वह वक्त आ चुका है जब आप अपने सपनों के राजकुमार या फिर राजकुमारी के बारे में आप जो सपने देख रहे थे वो अब साकार हो रहे हैं। इस दौरान आपको दोस्तों का, अपने वेल विशर का बहुत साथ मिलेगा, लेकिन मानसिक तनाव काफी हद तक दूर कर पाने में दोस्तों की मदद जरूर मिलेगी और जीवन के खुशनुमा पलों का आप आनंद उठा पाने में सफल हो जाएंगे। मैं ये सलाह देना चाहूंगा कि माता, भवन, भूमि, वाहन, इन्वेस्टमेंट, शुभ और मांगलिक कार्यों पर खर्चे होने वाले हैं, <clears throat> खर्चे विलासिता में होने वाले हैं, इसलिए पूरा एंजॉय करिए, लेकिन जरा संभल के, क्योंकि किसी नेक इंसान ने ऐसा कहा है कि जब आप फालतू के खर्च करते हैं, फालतू की शॉपिंग करते हैं और अगर आपका खुदा ना खास्ता समय खराब आ गया तो अब आप वो फालतू की चीज़ें बेचकर काम की चीज़ खरीद रहे होंगे। तो पहले इस चीज़ की अहमियत को समझ लें कि पैसा कमाना बहुत मुश्किल काम है और खर्च करना बहुत आसान है। व्यर्थ की चीज़ों पर पैसा खर्च करना आपकी एक आदत बन जाएगी और आपको नुकसान होगा। आपके स्वास्थ्य के लिए थोड़ा पारा गर्म है। पेट और गुप्तांग से संबंधित रोग और यूरिन से संबंधित प्रॉब्लम और सेक्सुअल रिलेशन संबंधित प्रॉब्लम, शुक्राणु की प्रॉब्लम आपको परेशान कर सकते हैं, ख्याल रखिएगा। कुंभ राशि वाले लोगों के फोर्थ हाउस और नाइन्थ हाउस के लॉर्ड होकर टेंथ हाउस में विराजित रहेंगे शुक्र। इस दौरान कार्यस्थल पर आप व्यर्थ के मतभेद और मनभेद का हिस्सा बन सकते हैं या किसी सहकर्मी के साथ आपसी आपकी लड़ाई हो सकती है। इसमें आपका वक्त और समय दोनों, वक्त और समय नहीं, वक्त और पैसा दोनों बर्बाद हो सकता है। इस दौरान आपको पूरा ध्यान ये देना चाहिए, मेरी तरफ से एडवाइस आपको ये <clears throat> कि आपका जो वर्क एनवायरनमेंट है उस पर अपनी छवि को बेहतर बनाइए। बंद मुट्ठी लाख की और खुलने के बाद खाक की, इसलिए आप उसे बंद ही रहने दीजिए। अपनी इज्जत और अपने राज को बचा के रखिए और लाभ मिलेगा। <clears throat> ऑफिस में लेग पुलिंग, राजनीति, बैक बाइटिंग, ये सब कुछ आपके लिए होंगी, लेकिन आपको ये ध्यान रखना है कि मुझे हाथी के मस्त चाल चलते रहना है, पीछे सौ कुत्ते पीछे भौंकते रहेंगे, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ेगा।
आपके ऊपर कोई मानहानि का मुकदमा, झूठे लांछन आरोप लगा सकता है, इसलिए अगर आपने कुछ नहीं किया है तो कोई आपका कुछ बिगाड़ नहीं सकता। कार्य क्षेत्र में उत्पन्न होने वाले इन वाद विवादों से आप खुद को दूर रखकर इस स्थिति से बच सकते हैं। सरकारी कर्मचारी हो या गैर सरकारी कर्मचारी हो, ट्रांसफर हो जाना या किसी और जगह पर आपकी आ, कुछ सर्विस लग जाना, सर्विस में चेंज हो जाना, जॉब का ओहदा चेंज हो जाना, ये सब कुछ तय है। और अगर आप सिंगल हैं तो आपके डबल होने के चांसेस ज़्यादा हैं, वजन में नहीं लेकिन रिश्तों में, यानी पति पत्नी के रूप में आप आगे बढ़ सकते हैं। रोमांच, रोमांस, प्रेम, विश्वास, फैशन और पैशन इस दौरान बढ़ने वाली है, खूब एंजॉय करिए। मीन राशि वाले लोगों की बात करें तो थर्ड हाउस और एट्थ हाउस के लॉर्ड होकर शुक्र नाइन्थ हाउस भाग्य स्थान में विराजित है। आपने अगर बहुत ज्यादा अपनी जिंदगी को जी लिया है <clears throat> तो अब आप स्पिरिचुअलिटी की तरफ आगे बढ़ने वाले हैं, लेकिन आप बहुत ज्यादा यंग हैं तो आप ये समझ लीजिए कि पूरा आनंद मिलेगा, लेकिन भाग्य का साथ आपको पूरा नहीं मिल पाएगा। यह भाग्य आपको गलत चीजों में साथ देगा, जैसे किसी को धोखा देना, सिगरेट पीना, शराब पीना, गाली गलौच, विलासिता, एंजॉय करना। एंजॉय में कुछ ऐसे काम जो समाज और कानून विरोधी है, इस दौरान आप गलत शॉपिंग करना, गलत लोगों से रिश्ता रख सकते हैं। गलत कंपनी में फंसकर आप अपनी ही जिंदगी को खराब करेंगे, इसलिए आपको जरा सोच समझ के चलना चाहिए। इसलिए पेरेंट्स हमारे सबसे बड़े वेलविशर है, भगवान से भी पहले पेरेंट्स को मानना चाहिए, क्योंकि वो सबसे ज्यादा हमारा ध्यान रखते हैं। और कण कण में भगवान विराजित है, इसलिए भगवान ने खुद अपने रूप में माँ बाप को हमारे पास भेज दिया है। जिंदगी के प्रति आपका जो रवैया है, जो नजरिया है, उसमें बदलाव जरूर करना चाहिए और आपको एक पोलाइट व्यक्ति की तरह चलना चाहिए। आपका मन बहुत चंचल रहेगा, भावुक रहेगा, मन इधर उधर फुटबॉल की तरह आपका डावाडोल रहेगा, कंफ्यूज रहेंगे, डिसीजन मेकिंग पावर आपकी कमजोर रहेगी। इसलिए आपको एक दूसरे का साथ तो देना चाहिए और गेट टुगेदर सही ढंग से ऑर्गेनाइज करना चाहिए, इससे आपको लाभ मिलेगा। मनभेद और मतभेद अगर किसी के साथ है तो वह दूर हो सकते हैं, लेकिन घर में किसी की बीमारी और आपके खुद के शरीर में कमजोरी, वजन कम होना, शुगर पेशेंट हो जाना, पेट और गुप्तांग से संबंधित रोग हो जाने के चांसेस ज़्यादा है। इसलिए आप मेरी तरफ से ये हिदायत है कि आप इसका ख्याल ज़रूर रखें। लेकिन प्रेम, रोमांच, रोमांस, ये सब कुछ आपका बढ़ने वाला है, इसके लिए आप तैयार हो जाएं। और महंगी चीज़ें खरीदना और महंगी चीज़ें किसी को देना ये अब नहीं करना चाहिए, पैसा बचा के रखना चाहिए। शक आपके भीतर पैदा होने वाला है, मानसिक अशांति पैदा होने वाली, इससे बचने का काम जरूर करना चाहिए। अब मैं सभी मेष और मेष राशि से मीन राशि वाले लोगों को, हमारे सभी प्रिय दर्शकों को यह सलाह देना चाहता हूं कि आप शुक्र के प्रभाव को और बेहतर करने के लिए सफेद चीजों का एक तो दान पुण्य करिए। सफेद कुछ भी हो सकता है, सफेद कपड़ा हो सकता है, सफेद दूध, दही, ऐसी कुछ चीजें जो ऐसे आश्रम है वहां पर आप डोनेट कर सकते हैं, कबास डोनेट कर सकते हैं। साथ में जो भी शादी होने वाली है, रिसेंट आसपास गरीब लोगों या जरूरतमंद लोगों की शादी होती है, उसमें कुछ श्रृंगार सामग्री, खाने पीने की चीजें, कपड़ा, थोड़ी बहुत ज्वेलरी, चाहे वो आर्टिफिशियल ही क्यों ना हो, आपको जरूर डोनेट करनी चाहिए, इससे लाभ मिलता है। वहीं अगर आप ऐसी किसी स्त्री का स्त्री की शादी करवा सके जो ऑलरेडी डाइवोर्सी है या विडो है या किसी समाज की कोई तिरस्कृत महिला है, अगर उसकी आप कोई मदद कर देते हैं तो इससे बड़ा डोनेशन कोई नहीं हो सकता है। साथ में आप कोशिश करें कि शुक्रवार को संतोषी माता का व्रत रखें। ओम शुम शुक्राय नमः मंत्र का एटलीस्ट एक माला जाप शुक्रवार को जरूर करें और मैं ईश्वर से प्रार्थना करता हूं कि आपका ये शुक्र का परिवर्तन बहुत लाभदायक हो। वहीं ऑलरेडी 10 तारीख को यानी 10 नवंबर को शुक्र के घर में जा रहे हैं मंगल, यानी तुला राशि में मंगल चले जाएंगे और ऑलरेडी शुक्र वृश्चिक राशि में है, तो ये शुक्र और मंगल का जो परिवर्तन राजयोग है ये भी आपको लाभ देगा, लेकिन ये बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है, इसलिए मैंने इसका जिक्र आज नहीं किया है। इन उपायों को अपनाकर आप सभी लोग अपनी जिंदगी को बेहतर बना सकते हैं। अब मैं आपको अपना छोटा सा स्केड्यूल बता रहा हूं जो जो उन लोगों के लिए है जो मुझसे पर्सनली मिलना चाहते हैं। एक नवंबर मुंबई, दो नवंबर दिल्ली और तीन नवंबर को कोलकाता में रहूंगा। नौ और दस नवंबर सिंगापुर, बारह, सोलह, सत्रह नवंबर मेलबर्न ऑस्ट्रेलिया, तेरह और चौदह नवंबर सिडनी ऑस्ट्रेलिया, पंद्रह तारीख को तस्मानिया आइलैंड, तीस इकतीस दिसंबर नौ और दस जनवरी को लंदन इंग्लैंड में, एक और दो जनवरी को नीस फ्रांस में, तीन और चार जनवरी को केन्स फ्रांस में और पांच से आठ जनवरी को Santa Cruz Tenerife island Spain में रहूंगा। अगर आप इन शहरों और देशों में रहते हैं और मुझसे पर्सनली मिलना चाहते हैं, मैं आप सभी का स्वागत करता हूं। आप सभा में आप सभी हमारी वेबसाइट grahon ka khel dot C O dot I N पर जाकर बहुत सारी सर्विसेज का लाभ ले सकते हैं। मैं ईश्वर से प्रार्थना करता हूं कि आपके लिए शुक्र का यह परिवर्तन बहुत यादगार रहे, आप खूब व्यस्त रहें और मस्त रहें। इसी उम्मीद, विश्वास और प्रार्थना के साथ आप सभी से विदा लेना चाहता हूं। प्यार भरा नमस्कार और बहुत बहुत आशीर्वाद।